जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, आपने ये कहावत तो सुनी ही होगी कि हर सफल इंसान के पीछे एक औरत का हाथ होता है। ये कहावत यूँ ही नहीं कही गई है। दरअसल हिंदू पुराण में भी पति की सफलता के पीछे पत्नी को ही अहम कारण माना जाता है। कहा जाता है कि शादी के बाद पति की किस्मत पत्नी के ऊपर काफ़ी हद तक निर्भर करती है। शादी के बाद कुछ लोगों की किस्मत पूरी तरह से बदल जाती है और सफलता की राह पर चलने लगती है। वहीं कुछ लोगों की किस्मत शादी के बाद से ही बर्बाद होना शुरू हो जाती है। बर्बादी के कारण पत्नियों की कुछ गलतियाँ भी हो सकती हैं। भविष्य पुराण में बताई पति पत्नियों के कुछ नियमों का ज़िक्र किया गया है, जिसमें पत्नी की कुछ गलतियों के बारे में बताया है। अगर पत्नी शादी के बाद कुछ गलतियाँ करती है तो उसका सीधा असर उसके पति पर और उसकी किस्मत पर पड़ता है। कई मामलों में तो पति की तरक्की भी रुक जाती है। इसलिए शादी के बाद पत्नी को कुछ कायदों को ध्यान में रखना चाहिए, यानी कुछ ऐसी बातें हैं जिनका ध्यान उन्हें रखना चाहिए, कुछ ऐसे काम हैं जो उन्हें नहीं करना चाहिए। दोस्तों, नंबर एक है देर तक सोना। दोस्तों, कोई भी पत्नी अगर सुबह सूर्योदय के बाद भी बिस्तर पर सोती रहती है तो वहाँ काफ़ी मात्रा में नकारात्मक ऊर्जा पैदा होती है। ऐसा कहा जाता है कि देर से उठने वाली महिलाओं के पति को हमेशा दुर्भाग्य का सामना करना पड़ता है। इस ऊर्जा का असर सीधे पति के भाग्य पर पड़ता है और पूरा दिन बेकार जाता है। इसलिए पत्नी को सूरज उगने से पहले उठ जाना चाहिए। वैसे तो सभी को सूर्य उदय होने से पूर्व ही उठना चाहिए, लेकिन शादीशुदा महिलाएँ इस बात का खास ख्याल रखें। दूसरी गलती है पत्नी का रोज नहीं नहाना। जो भी पत्नी या महिला रोज नहीं नहाती है या अपने आप को साफ सुथरा नहीं रखती है तो वो महिला नेगेटिव एनर्जी से भरी रहती है और उसके इर्द गिर्द नेगेटिव ऊर्जाओं का भी आभास होता है। ऐसे में पति आलसी हो जाता है और उसे काम में या किसी चीज़ में मन नहीं लगता। तीसरी गलती है पत्नी का झगड़ा करना और कटु वचन बोलना। अगर महिला अपने पति से हर बात पर लड़ती है, झगड़ती है तो पति का माइंड डाइवर्ट होता है, काम पर नहीं लगता, जिसका असर उसके काम पर पड़ता है और व्यवहार पर भी दिखाई देने लगता है। चौथी गलती है साफ सफाई ना करना। जो महिलाएँ अपने घर की साफ सफाई नहीं करती हैं और जिनके कमरे में बदबू आती है, वहाँ दरिद्रता आने में देर नहीं लगती, जिसका सीधा असर पति की कमाई पर पड़ता है। माना जाता है कि जो महिलाएँ गंदगी रखती हैं उनके पति का खर्च ज़्यादा होता है, आमदनी कम होती है। इसलिए पत्नी को घर और कमरे की हमेशा साफ सफाई रखनी चाहिए।
दोस्तों, आखिरी और पांचवी गलती है खाने में भेदभाव करना। जो कोई भी महिला अपने पति को खुशी मन से या दिल से खाना नहीं खिलाती, उसके पति की बर्बादी वहीं से शुरू हो जाती है। ऐसी गलतियों के कारण दुर्भाग्य हमेशा आपके पति के पीछे पड़ा रहेगा, कभी भी भाग्य को आपके हित में आने नहीं देगा। दुर्भाग्य से बचने का भी उपाय है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कर्म ना करो और उपाय के सहारे ही अपने आप को तरक्की की राह पर ले जाना चाहो। अच्छे कर्मों का फल भी अच्छा ही होता है, इसलिए कोई भी अच्छे कर्म करने से चूके ना। रोज सुबह उठकर सच्चे मन से बिना किसी फल की आशा करते हुए अगर गायत्री मंत्र का आप जाप करते हैं तो इससे आपको सद्बुद्धि प्राप्त होती है। अपने माँ बाप और अपने परिवार को आदर सम्मान करें, उन्हें इज्जत दें, हमेशा सबको खुश रखने की कोशिश करें, किसी का बुरा ना सोचें। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी?